Hello students, this video is made by Unique Public School Raya for the second class students. So students, today we will discuss chapter 6 of EBS class. The name of the chapter is water. Water means gel. So students, chapter 6 में हम जल के बारे में पढ़ेंगे के जल का इस्तेमाल हम कहां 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 करते हैं, जल के कौन कौन से साधन हैं और जल को हम कैसे प्रदूशित करते हैं. So let's start. We need water to live. हमें जीने की रिए जल की ज़रूरत है. Water means gel, need means ज़रूरत. It is our basic requirement. यह हमारी basic requirement है. Requirement means आवशक्ता. All human beings would die without water. सभी मानर जल के बिना मर सकते हैं. Plants and animals also need water. पौदों और जानवरों को जल की ज़रूरत है. Water quenches are thirst. जल हमारी प्यास बुझाता है. Thirst means प्यास. Quenches means बुझाना. Next, uses of water. जल के इस्तेमाल. We use water for drinking. जल का इस्तेमाल हम पीने के लिए करते हैं. We use water for bathing. जल का इस्तेमाल हम नहाने के लिए करते हैं. We use water for cooking. जल का इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए करते हैं जल का इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए करते हैं जल का इस्तेमाल हम अग्रिकल्चर के लिए करते हैं अग्रिकल्चर मीन्स खेत जल का इस्तेमाल हम फ्लोर को साफ करने के लिए करते हैं We use water for washing utensils, जल का इस्तेमाल हम बरतन साफ करने के लिए करते हैं Utensils means बरतन We use water for putting out fire, जल का इस्तेमाल हम आग बुचाने के लिए भी करते हैं We use water for plants, जल का इस्तेमाल हम बौधों के लिए करते हैं Animals and birds, drink water, जानवर और पंची, पानी पीते हैं इन सभी कामों के लिए हम हर रोज जल का इस्तेमाल करते हैं Now move to page number 38 Sources of water, जल के साधन We get water from different sources like rain and river जल हमें अलक-अलक साधनों से प्राप्त होता है Like rain and river, जैसे बारिश और नदी In village, people dig wells to get water गाओं में लोग पानी को प्राप्त करने के लिए कोई खुदवाते हैं Well means queen, drink means खुदवाना जैसे आपके book पर नीचे well की picture दे गई है कोई की picture दे गई है तो गाओं में लोग पानी को प्राप्त करने के लिए क्या करते थे कोई खुदवाते थे They also make use of hand pumps When hand pumps का भी इस्तिमाल करते है Hand pumps means null जैसे आपको null की भी picture आपके book पर दी गई है ये कहा है hand pump है जिसे हम हिंदी में कहते हैं null This water is pure यह पानी बिल्कुल शुदध होता है It is fit for drinking है पीने के लिए बिल्कुल सही होता है In cities, the water is first stored in big tanks शैरों में लोग पहले पानी को big tank में store करते है It is then supply to home और इसके बाद से घरों में supply किया जाता है तो students, आपको sources of water जैसे पाएंगे है Well, tap, tank, hand pump, tube well and river तो ये सभी क्या है जल के सादन है तो इन सभी सादों से हमें क्या मिलता है Water मिलता है I hope students, आपको ये chapter यहां तक अच्छी थर से समझ आ चुके है So students, we will continue this chapter in the next video Thank you